Good morning all of you. This is your solution video. Standard third, Standard third, chapter 19, Our Friends Animals. This is solution video. This is part 3. तो ये आपके चैप्टर 19 का सोल्यूशन वीडियो है, जो हमने 19 चैप्टर में जो हमने बुक्स में किया वही क्वेश्चन आंसर इसमें है। तभी आपको क्या करना है, ध्यान से वन बाय वन मैं क्वेश्चन आंसर पढ़ के आपको बता रही हूँ, आपको बस अभी सुनना है, अभी आपको लिखना नहीं है। ये सारी आपकी बुक्स की क्वेश्चन आंसर है। उसके बाद जब ये कंप्लीट हो जाएगा तो इसके साथ पीडीएफ आएगी, तो उसको देखकर आप अपने नोटबुक में बनाइएगा। ओके, 5 पेज के ये क्वेश्चन आंसर है। हम वन बाई वन जो हमने बुक्स में किया था सेम वही है, एक बार फिर से रिवीजन कर लेंगे। ओके, तभी हम यहाँ से यहाँ पे ख़त्म होता है, तभी हम फर्स्ट क्वेश्चन से देखते हैं। तो ये आप देख रहे हैं आपका फर्स्ट क्वेश्चन है। यहाँ पर हमने बुक में भी किया था, put the sentence in the correct order. आपको इसको करेक्ट ऑर्डर में करना था सेंटेंस को, तो आपने हमने बुक्स में किया था। अभी आप इसको क्या कीजिएगा, वन बाई वन करके नोटबुक में लिख लीजिएगा। ओके, तो देखिए यहाँ फर्स्ट था the bird hurt itself with the fan. Okay, तो इसका मतलब हुआ है चिड़िया पंखे से कट गई, तो फर्स्ट में वो आ जाएगा। ओके, फिर सेकेंड है यहाँ पे आप देख रहे हैं Navjot and Anil quickly water in a bowl. फिर क्या करता है, पीटर ने चिड़िया को प्यार से सहलाया। ओके, फिर यहाँ पर है सॉरी नवजोत और अली जल्दी से जाकर एक कटोरी में पानी लेकर आए। ओके, फिर यहाँ पे थर्ड है पीटर लवली द बर्ड। तब यहाँ पे क्या था, पीटर ने चिड़िया को प्यार से सहलाया। फिर फोर्थ में है द बर्ड फ्ली अवे। अब यहाँ पे है चिड़िया बच्चों, एक मिनट, तो यहाँ फोर्थ में था द बर्ड फ्ली अवे, मतलब फुर की आवाज़ के साथ चिड़िया क्या करती है, क्लास से बाहर उड़ जाती है। ओके, फिर लास्ट था the children saw a bird cycling in their classroom. अब यहाँ पर है बच्चों ने देखा कि एक चिड़िया उनकी क्लास में चक्कर लगा रही है। ओके, तो इसको हम क्या करेंगे, अरेंज वाइज आपको अपने नोटबुक में लिखना है। अपने अपने टेक्स्ट बुक में टिक किया था तभी आप इसको देख के नोटबुक में लिख लीजिएगा। ओके, अभी नहीं लिखना, अभी आपको सुनना है। फिर सेकंड क्वेश्चन, क्वेश्चन है what do you think Manali would have done. तो यहाँ पर उसका आंसर हो जाएगा Manali would have returning kitten to the cat. Okay, अभी नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन थर्ड देखेंगे, what will people in Menu's family do. अब यहाँ पूछ रहे हैं कि अब मेनू के जो घर के लोग हैं वो क्या करेंगे। तो आंसर था they would wash the wonder with the water and apply the ointment. Okay, फिर क्वेश्चन फोर्थ है, Dhobi Chandu looks after his donkey very well. The donkey too the does a lot of his work. Look at the picture and write, uh, write the what are the things and Chandu does for his donkey. अब यहाँ पे आपसे पूछा जा रहा है, आपने जो बुक्स में किया था वही है फिर से यहाँ पे चंदू धोबी अपने डोंकी का बहुत ध्यान रखता है, डोंकी भी तो उसके बहुत सारे काम करता है। ओके, तो आपको यहाँ पे क्या करना था, इस तरह से जो आपने हमने बुक्स में देखा था ये पिक्चर सेम टू आपको पिक्चर के, अ, साइड में हमने जो बुक्स में लिखा था तो सेम वही अभी रिपीट है। तो आप देखिए यहाँ पे फर्स्ट है, फर्स्ट है यहाँ पे Chandu makes her donkey to bath. तो यहाँ पे क्या चंदू गी-, अ, फिर सेकंड है Chandu gives him grass to eat. फिर सेकंड पिक्चर में क्या करता था चंदू ग्रास, ग्रास खिला रहा था। ओके, फिर थर्ड था Chandu gives him water to drink. अब चंदू ने क्या किया, वाटर उसको दिया। ओके, अब फोर्थ में है Chandu decorate donkey with the flower. फिर चंदू ने क्या किया, डोंकी को डेकोरेट किया फ्लावर से। ओके, तो ये भी आप अपने नोटबुक में लिख सकते हैं, आपने बुक्स में भी लिखा था, अभी आप इसको नोटबुक में भी लिख सकते हैं। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है do you और any of your neighbours have a pet, which one. तो आंसर होगा यस डॉग। ओके, सेकेंड है what name have you given the pet. Answer हो जाएगा हरी। अभी क्वेश्चन नंबर सेवन देखेंगे। Question number seven, what do you do when you pet is. Answer हो जाएगा we give him food to eat, feeling hot और cold we give him blanket to cover up, by someone we stop, uh, the person from teasing him, hurt we apply ointment on the word. फिर क्वेश्चन नंबर देखिए एट यहाँ पे है we keep some pet animals at home, we look after them too. In the table below are the names of some such animals, completed the table. तो हमने जैसे बुक्स में किया था एक कंप्लीट टेबल में, उस तरह से आपको भी यहाँ पे करना है। तो आप इस तरह से अपने नोटबुक में ड्रॉ करके आप बना सकते हैं। नेम ऑफ द एनिमल्स का आप लिख दीजिएगा। और फिर सेकंड में why do we keep them. Okay, तो dog, cow, horse, ox, hen, fish, rabbit and honey bee. तो आपको इस तरह से करके अपने नोटबुक में लिखनी है। ओके, फिर क्वेश्चन हम नाइन देखेंगे। Question number nine, question number nine देखिए, like as animals also need water to live, there are many other things which are requirement by both animals and humans. Write the names of, uh, three such a things. Answer क्या हो जाएगा, यस, आंसर हो जाएगा air, water and sunlight. Okay, फिर क्वेश्चन नंबर टेन है, have you ever feed any animals और seen anyone else feeding any animals, if yes then fill the table. Okay, फिर यहाँ पे देखिए इस तरह से आपको करनी है, बॉक्स बनानी है फिर से। तो यहाँ पे देखिए name of the animals you feed, किस जानवर को आपने खिलाया, और यहाँ पे है व्हाट डिड यू फीड, क्या खिलाया है। तो आपने यहाँ लिखा डॉग, डॉग को आपने चपाती, चपाती खिलाया, cat milk, pigeon wheat. Okay, फिर एक यहाँ पर है पैरोट, पैरोट को क्या खिलाते हैं, चिल्ली। ओके, तो इस तरह से आपको आपने कौन से एनिमल्स को आप हो सकता है तो आप कोई और भी एनिमल्स के यहाँ पे नाम डाल सकते हैं, आपने जो इस एनिमल्स को खाना खिलाया होगा और क्या खिलाया वो आप लिख सकते हैं। ओके, अभी क्वेश्चन नंबर इलेवन देखेंगे। इलेवन में क्या है, फिर क्वेश्चन नंबर इलेवन यहाँ पे देखेंगे, do you have this names in your list, find out what this animals eat. तो यहाँ पे होगा rat, cockroach, pig, bat, crow, monkey, spider, lizard. Okay, तो आपको इस तरह से फिर से एक बॉक्स बनानी है अपने नोटबुक में, बॉक्स बना के फिर आप यहाँ पर लिख सकते हैं। ओके, यहाँ देखिए रैट हो गया, chapati, cockroach, insect, bat, crow, monkey. तो आपको इस तरह से अपने नोटबुक में बॉक्स बनवा के फिर से लिखनी है। ओके, फिर और भी है यहाँ पर स्पाइडर एंड लिजार्ड, तो इस तरह से आप कंप्लीट कर लीजिएगा। ओके, फिर यहाँ पे देखिए write the names of the animals. अब यहाँ पे लिखना आपको write the names of animals. तो फर्स्ट में है you have touched, you have not touch but you can touch, you can not touch. ये भी आपने बुक्स में किया था, अभी सेम आपको फिर से वही करना है। अभी आपको नोटबुक में लिखनी है ये वाली। तो आप देख रहे हैं यहाँ पर हमने बुक्स में भी किया था ऐसे जो फर्स्ट रो में किसका नाम लिखना है, ऐसे एनिमल्स जिन्हें आपने छुआ है। ओके, और यहाँ पर आपको लिखना है ऐसे एनिमल्स जिन्हें तुमने छुआ नहीं है पर आप छू सकते हो। ओके, फिर यहाँ पर थर्ड में किसका आपने नाम लिखा है, ऐसे जानवर जिन्हें तुम छू नहीं सकते, आप जिसको छू भी नहीं सकते उसकी नाम लिखनी है। ओके, तो फर्स्ट में यहाँ पर हो जाएगा sparrow, dog, cat, rabbit. Okay, हमने बुक्स में भी लिखा था, बुक्स में हमने डॉग, कैट, काउ, गॉट लिखा था, यहाँ पर इस तरह से लिखा है, बट आप अपने हिसाब से भी लिख सकते हैं कोई और एनिमल्स का नाम जिसको आपने छुआ होगा। ओके, अब यहाँ पे हो जाएगा elephant, horse, camel and cow.
आप हो सकता है आप इनको छूना चाहते होंगे पर अभी तक छू नहीं पाए होंगे। ओके, फिर यहाँ पे लास्ट वाले में जिन्हें आप छू नहीं सकते तो क्या हो जाएगा, lion, snake, crocodile and last tiger. ये सब एनिमल्स को हम टच बिल्कुल नहीं कर सकते हैं। ओके, तो यहाँ पर आपका सोल्यूशन वीडियो समाप्त होता है। अब इसके साथ जो पीडीएफ रहेगी वो आप देखकर अपने नोटबुक में लिख लीजिएगा। Okay, so thank you, take care and bye bye.